नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Yadav आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। आज की वीडियोस में हम सभी जानेंगे किस तरीके से हम डिफरेंट डिफरेंट geometry shapes तैयार कर सकते हैं। आप सभी ने मैथमेटिक्स में डिफरेंट डिफरेंट शेप्स देखे होंगे, तो दोस्तों उन सभी शेप्स को हम अपनी programming language H T M L and C S S की मदद से कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं, किस तरीके से ये शेप क्रिएट करेंगे, आज वो सभी इस वीडियोस के माध्यम में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप सीखते रहिए और वीडियो को पूरा अंत तक देखिए किस तरीके से हम ये सब डिज़ाइन करते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपने कोडिंग से। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने सबलाइन टेक्स्ट एडिटर पे। यहाँ पे दोस्तों हम लोग अपनी ये कुछ हमने इसका कोड्स लिखा है, तो ये आप सभी देख सकते हैं। एंड सिंपली ये हमारा H T एम एल का पार्ट है, तो इस सभी को मैं सेलेक्ट करता हूँ और डिलीट। Then दोस्तों हम जो हमारा CSS का पार्ट है इसको भी हम सिलेक्ट करते हैं एंड डिलीट। सिंपली इतना करने के बाद हम लोग अपनी कोड्स लिखते हैं। तो basic H T M L and C S S का कोड स्टार्ट करते हैं। हमने अपना हेड एंड बॉडी क्लोज कर लिया है। तो दोस्तों टाइटल दे दिया है शेप्स, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट शेप्स तैयार करने वाले हैं, और एक डिव लिया है जिसको क्लास प्रोवाइड कर देंगे। दोस्तों शेप बनाने वाले हैं और वो भी मल्टीपल्स, तो शेप वन दे देते हैं। इसी तरीके से इसको कॉपी करेंगे और मल्टीपल्स टाइम, जितने भी टाइम आपको जितने भी शेप्स चाहिए उतने आप यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए। तो सिंपली मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ। Then दोस्तों जैसे ही हमारे शेप्स क्रिएट हो जाते हैं तो हम इसकी सिंपली नंबरिंग कर लेंगे। हम सभी ने पेस्ट किया, then हम इसको नंबरिंग चेंज कर लेंगे अपनी हर क्लास को। Then दोस्तों इतना करने के बाद हम इसको लिंक प्रोवाइड कर देते हैं अपने CSS की फ़ाइल से, ताकि ये हमारे H T एम एल का पेज अपने हमारे CSS से लिंक हो जाए। Then दोस्तों मैंने C A shape dot C S S नाम दे रखा है अपनी फ़ाइल का, तो मैंने simply shape dot C S S यहाँ पे लिख दिया है। एंड अब चलते हैं अपनी CSS की फ़ाइल्स में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी को दिखा देता हूँ कि किस तरीके से जितने भी डिव्स हैं हम सभी को एक साथ CSS प्रोवाइड करने वाले हैं। तो सिंपली हम लिखते हैं डिव एंड इसके अंदर जितने भी डिव्स हैं उसकी हाइट विड्थ हम सेम रखेंगे दोस्तों, ताकि जित जितने भी शेप्स हैं सबकी हाइट एंड विड्थ सेम रहे। तो इसकी विड्थ दे देते हैं दोस्तों डेढ़ सौ पिक्सल्स एंड हाइट भी दे देते हैं वन फिफ्टी पिक्सल्स। तो सिंपली इसके बाद हम इसको बैकग्राउंड दे देते हैं दोस्तों, ताकि इसका बैकग्राउंड हमें नज़र आए ब्लू कलर का।
एंड सिंपली इसको डिस्प्ले कर देते हैं इन लाइन दोस्तों, ताकि ये हमारा लाइन में शो हो, एक ही लाइन में शो हो। Then margin दे देते हैं दोस्तों इसको ट्वेंटी पिक्सल्स, मतलब दोस्तों ट्वेंटी पिक्सल्स जैसे दूसरे शेप आए उसके बीच में ट्वेंटी पिक्सल्स का डिफरेंट हो, और उस अगर नीचे शेप आ जाता है तो उसमें भी ट्वेंटी पिक्सल्स का डिफरेंट हो, मतलब गैप हो। And then simply line height provide कर देते हैं इसको दोस्तों वन फिफ्टी पिक्सल्स। एंड जो बॉर्डर है इसको, तो दोस्तों इसको बॉर्डर हम फाइव पिक्सल्स सॉलिड, सॉरी दोस्तों पिक्सल्स सॉलिड रेड। Then दोस्तों इतना करने के बाद हम इसको सेव करेंगे और अपने H T M L की जो हमारा पेज है उसको कॉपी फाइल पाथ करते हैं एंड सिंपली अपने ब्राउज़र में चल के पेस्ट कर देते हैं और देखते हैं हमने अपना जो कोड लिखा है वो हमारा किस तरीके से वर्क कर रहा है। तो देख सकते हैं हमारा कुछ इस तरीके का हमने अभी तक कंप्लीट किया है अपना वर्क। ये हमने जो डिव लिए थे वो हमारे सारे शो हो रहे हैं वहाँ पे, और अभी तक हमने दोस्तों किसी भी शेप्स को CSS नहीं प्रोवाइड किया है, तो इसलिए सिंपली हमने सारे डिव्स जितनी भी डिव्स ली थी वो हमें स्क्वायर में शो हो रही थी। Then दोस्तों अब हम करेंगे क्या, जितनी भी हमने क्लास ली है shape one, shape two, shape three, उन सभी को CSS प्रोवाइड करेंगे। तो सिंपली शेप वन को हम border radius दे देते हैं। दोस्तों border radius हम इसको जीरो देंगे, sorry zero zero pixel दे देंगे दोस्तों। इससे होगा ये कि हमारा जो border radius है वो सिंपली स्क्वायर फॉर्मेट में रहेगा। एंड दोस्तों अगर हम शेप टू को border radius हंड्रेड दे देते हैं, क्योंकि हम इसको सर्कल शेप में चाहते हैं, तो दोस्तों सर्कल शेप अगर आपको डिज़ाइन करना है तो आप border radius hundred pixels दे सकते हैं, बट ये ध्यान रखते हुए कि हमारी जो हाइट एंड विड्थ है वो हमारी अगर डेढ़ सौ है तो अगर ज़्यादा है तो आप लोग ज़्यादा कर सकते हैं। सिंपली हम उसको रिफ़्रेश करते हैं पेज को और देखते हैं, तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा first and second square shape में आ गया है। फर्स्ट दोस्तों हमारा चेंजेस इसलिए कुछ नहीं हुआ है क्योंकि हमने उसको जीरो पिक्सल्स दिया था। सिंपली इसी तरीके से हम थर्ड को CSS प्रोवाइड कर देते हैं, border radius दे देते हैं दोस्तों इसको fifty pixels. दोस्तों जैसे ही हमने इसको border radius fifty pixels दिया है थर्ड को, वो ओवल शेप में कन्वर्ट हो जाएगा। तो then दोस्तों हम बॉर्डर जो शेप फोर है उसको border radius प्रोवाइड कर देते हैं फोर्टी पिक्सल दोस्तों, टॉप से जीरो, राइट से जीरो, बॉटम से एंड सिंपली जीरो लेफ्ट से। तो दोस्तों अगर आप इसके पीछे पिक्सल्स लगाओ या मत लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। एंड then shape five को हम simply C S S provide करते हैं एंड इसको border radius प्रोवाइड कर देते हैं वन ट्वेंटी पिक्सल्स टॉप से दोस्तों, एंड सिंपली राइट से इसको जीरो जीरो बॉटम से एंड लेफ्ट से भी जीरो कर देते हैं। Then दोस्तों हम इसको थोड़ा स्क्रॉल करके ऊपर करते हैं और सिंपली शेप सिक्स जो है हमारी उसको CSS प्रोवाइड कर देते हैं जीरो दोस्तों zero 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 and two fifty pixels. Simply seven, ऐसे ही सेवन को border radius प्रोवाइड कर देंगे, सॉरी border radius. दोस्तों इसको शेप सेवन को हमने परसेंटेज में दिया है ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो इसको देख लेते हैं जो हमने अब तक किया है, रिफ्रेश करते हैं पेज को। सिंपली देख सकते हैं हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट शेप तैयार हो चुके हैं। दोस्तों हमने सिक्स शेप लिया है, हमने फर्स्ट अपनी जो रो है उसको कंप्लीट कर लिया है, जितने भी हमारे फर्स्ट रो में दिख रहे हैं शेप्स। एंड then अब हम अपने जो हमारे नेक्स्ट शेप्स हैं उसको CSS प्रोवाइड करते हैं। तो then दोस्तों सिंपली हम शेप एट को CSS प्रोवाइड कर देते हैं एंड इसको border radius हम प्रोवाइड कर देते हैं। दोस्तों इसको हम टॉप से दे देते हैं one hundred fifty pixels. Then इसको हम राइट से दे देते हैं जीरो एंड ले फिर बॉटम से इसको वन हंड्रेड फिफ्टी पिक्सल्स और लेफ़्ट से जीरो। सिंपली शेप नाइन को इसी तरीके से दोस्तों हम शेप नाइन को border radius प्रोवाइड कर देंगे।
इसको भी दोस्तों हम एक सौ पचास पिक्सल्स टॉप से, ज़ीरो राइट से, एक सौ पचास पिक्सल्स बॉटम से एंड ज़ीरो लेफ्ट से प्रोवाइड कर देंगे। Then shape ten, इसको दोस्तों border radius हम प्रोवाइड कर देते हैं one hundred fifty pixels, one hundred fifty pixels, zero zero. Simply हम शेप इलेवन को शेप प्रोवाइड कर देंगे। C S S provide करते हैं border radius zero pixel, zero pixels, two hundred fifty pixels and simply two hundred fifty pixels. तो दोस्तों इसको हम करते हैं सेव एंड चलते हैं अपने ब्राउज़र पे और इस पेज को रिफ़्रेश कर देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों आप सभी आप सभी के पास डिफरेंट डिफरेंट शेप्स तैयार हैं। सिर्फ एक लास्ट शेप जो हमारा ट्वेल्व है वो हमारे फर्स्ट शेप की जैसे है, क्योंकि अभी तक हमने उसको CSS प्रोवाइड नहीं की है। तो दोस्तों शेप ट्वेल्व को दोस्तों हम हाइट एंड विड्थ प्रोवाइड कर देंगे। सिंपली इसको हम विड्थ दे देते हैं दोस्तों one hundred fifty pixels and height eighty pixels, sorry height. दोस्तों इसको border radius प्रोवाइड कर देते हैं। आप लोग अगर देना चाहते हो border radius तो दे सकते हैं, अदरवाइज़ इसको ज़ीरो पिक्सल्स दे सकते हैं। तो दोस्तों इसको करते हैं सेव एंड सिंपली चलते हैं ब्राउज़र पे और पेज को रिफ़्रेश करते हैं। तो देख सकते हैं हमारा लास्ट शेप ट्रायंगल फॉर्मेट में आ चुका है। तो ये सब शेप्स तैयार हैं, बट दोस्तों ये देख सकते हैं दो शेप हमें सेम दिख रहे हैं। तो इस एट्थ और नाइन्थ शेप दोस्तों हमने गलती से एक ही जैसे ले लिया है। तो इसको सिंपली हम करते हैं डिलीट एंड शेप नाइन को हम नई शेप दे देते हैं। तो इसको दोस्तों हम हाइट एंड विड्थ प्रोवाइड कर देते हैं इसमें। तो इसको सिंपली हम इसकी sorry height one hundred fifty pixels कर देते हैं एंड जो इसकी विड्थ है इसको भी एटी पिक्सल्स। सिंपली अगर आप बॉर्डर देना चाहते हैं border radius तो आप दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे ज़ीरो कर दीजिए, ज़ीरो पिक्सल्स।
दोस्तों border radius अगर आप ज़ीरो देते हैं तो सिंपली यही मान लीजिए कि border radius आप दे भी सकते हैं और नहीं भी। तो आप सब देख सकते हैं कि ये शेप भी डिफरेंट हो चुका है। तो दोस्तों हमारा इतना शेप्स कंप्लीट हो चुका है। अब हम लेते हैं एक न्यू शेप जिसको हम क्लास प्रोवाइड कर देते हैं शेप थर्टीन। हमने एक न्यू डिव लिया। दोस्तों अगर आप अदर शेप्स तैयार करना चाहते हैं तो सिंपली न्यू डिव क्रिएट करना है एंड उसको सी एस जो उसकी क्लास है आप इंक्रीज़ कर सकते हैं या कोई भी नाम दे सकते हैं क्लास को। Then simply उस क्लास को हम C S S provide कर देते हैं। जैसे हमने शेप्स थर्टीन दिया था तो सिंपली हम ट्रायंगल बनाएंगे दोस्तों इसमें। तो इस ट्रायंगल बनाने के लिए हम इसको दोस्तों हाइट एंड विड्थ प्रोवाइड कर देते हैं। विड्थ दोस्तों इसको ज़ीरो पिक्सल्स, सिंपली हाइट भी zero pixels and background white. Then दोस्तों इसको हम जो हमारा बॉर्डर लेफ़्ट और राइट होगा दोस्तों उसको हम सिक्सटी पिक्सल सॉलिड ट्रांसपेरेंट कर देंगे। हमने बॉर्डर राइट को sixty pixel solid transparent, then simply board जो बॉर्डर लेफ़्ट से होगा दोस्तों वो भी हम इसको सिक्सटी पिक्सल सॉलिड ट्रांसपेरेंट कर देंगे। Then border bottom sixty pixels solid solid blue sorry blue. Then दोस्तों इतना करने के बाद हम इसको बॉर्डर जो है वो प्रोवाइड कर देंगे दोस्तों। Border zero pixel solid white, ताकि जो हमारा बॉर्डर है वो ज़ीरो पिक्सल्स हो जाए। जैसे कि हमने डिव में लिया है दोस्तों बॉर्डर, वहाँ पे दोस्तों हमने रेड लिया है, सॉरी यहाँ पे हम इसको रेडियस नहीं बॉर्डर देंगे सिर्फ। तो बॉर्डर जो हमारा वहाँ पे रेड है वो हमें शो नहीं होगा, वो वाइट शो होगा, क्या zero pixel solid white. Then simply हम इसको चलते हैं ब्राउज़र पे और रन कराते हैं। तो दोस्तों आप सभी देख सकते हैं हमारा ट्रायंगल्स तैयार है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए यहीं तक। आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।
और अगर दोस्तों आपको इस वीडियो रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन या मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड है, वहाँ पे जाके आप चेक कर लीजिए। और भी वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड है और आई बटन में आपको प्रोजेक्ट रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगी। Thank you दोस्तों, have a nice day.